Hello everyone, I am Dr. Shilpi Sharma, your lifestyle coach and healing expert. Welcome to my channel Holistic Healing. Previous video में हमने वात प्रकृति की फिज़िकल और मेंटल क्वालिटीज़ के बारे में बात की थी। इस वीडियो में हम वात प्रकृति की डाइट के बारे में बात करेंगे। वात, पित्त और कफ ये तीनों दोष हम सभी में प्रेजेंट होते हैं। वात प्रकृति लोगों में वात दोष ज़्यादा होता है, पित्त प्रकृति लोगों में पित्त दोष ज़्यादा होता है और कफ प्रकृति लोगों में कफ दोष ज़्यादा होता है। वात, पित्त और कफ जब ये तीनों दोष बैलेंस्ड होते हैं तो हम सभी हेल्दी होते हैं, और जब ये तीनों दोष इम्बैलेंस्ड होते हैं तो हम हमें डिजीज़ हो जाती है जो कि हमें फिज़िकली, मेंटली और इमोशनली हर तरह से अफेक्ट करती है। वात दोष मेनली ओल्ड एज में, आफ्टरनून टाइमिंग्स में, ऑटम सीज़न में, कोल्ड और ड्राई वेदर कंडीशंस में, ट्रैवल करने पे या फिर ओवरवर्क करने पे हम सभी में इम्बैलेंस हो जाता है। आइए जानते हैं किस डाइट को खाने से वात इम्बैलेंस होता है और हम उसे कैसे बैलेंस कर सकते हैं। आयुर्वेद के अकॉर्डिंग लाइक इंक्रीज लाइक, इसका मतलब है कि जिस फूड में वात की क्वालिटीज़ होती हैं जैसे कि ड्राई, रफ, कोल्ड, लाइट, इस क्वालिटी का फूड वात को इंक्रीज़ करता है और इसकी ऑपोजिट क्वालिटी वाला फूड वात को बैलेंस करता है, यानी उसको पैसिफाई करता है। जैसे कि अगर हम वात की कोल्ड और लाइट प्रॉपर्टी देखें कि वो वात को इंक्रीज़ करेगी, तो जिस फूड में इसकी ऑपोजिट क्वालिटी है जैसे कि वार्म, नरिशिंग, मॉडरेटली हैवी, ऐसा फूड वात को शांत करता है। कोल्ड फूड में mainly frozen food, refrigerated food, cold drinks, ice creams, left over food, ये सब कोल्ड फूड में आते हैं। वात प्रकृति लोगों ने ऐसे फूड को अवॉइड करना है। इसके अलावा जो लाइट फूड है, जो कि जिसमें एम्प्टी कैलोरीज होती हैं, quick foods, readymade foods, processed foods, ऐसे फूड्स वात प्रकृति ने अवॉइड करने हैं क्योंकि इसमें कैलोरी होती नहीं है और बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाते हैं, दोबारा जल्दी भूख लग जाती है। वात प्रकृति वालों को ऐसा फूड चाहिए जो कि उन्हें ग्राउंडेड रखे, उन्हें स्टेबल करे, उनको रूटेड रखे। इसलिए वात प्रकृति के लिए रूटेड वेजिटेबल्स सबसे अच्छी हैं, जैसे कि beetroot, carrots, ginger, sweet potato, इस तरह की वेजिटेबल्स वात प्रकृति लोगों को ग्राउंडेड रखती हैं और स्वीट टेस्ट होने की वजह से ये वात को बैलेंस भी करती हैं। वात की दूसरी क्वालिटीज़ अगर देखी जाए, ड्राई और रफ़, ऐसे फूड जिनमें ड्राई और रफ़ क्वालिटीज़ होती हैं वो वात को इंक्रीज़ करते हैं और इसके opposite food like moist, oily, smooth and nourishing food, ये वात को बैलेंस करते हैं। Moistfood वो फूड होते हैं जिनमें नेचुरली वाटर कंटेंट होता है, जैसे कि फ्रूट्स जिनमें नेचुरली वाटर होता है like berries, melon, oranges. Vegetables जिनमें वाटर कंटेंट रहता है like cucumber, squash, bottle gourd, इस तरह की वेजिटेबल्स, इन्हें Moistfood कहते हैं। इससे वात की ड्राइनेस बैलेंस होती है। Oilyfood वो फूड होते हैं जिनमें ऑयल नेचुरली प्रेजेंट होता है, जैसे कि कोकोनट, एवोकेडो, ऑलिव्स, इनमें नेचुरली ऑयल होता है। इसके अलावा अगर हम सीड्स की बात करें तो pumpkin seed, chia seed, flax seed, sunflower seeds, इन सभी में ऑयल रहता है। तो ये सभी वात प्रकृति के लिए अच्छे हैं, पर इन्हें रॉ फॉर्म में कंज्यूम नहीं करना क्योंकि वो ड्राइनेस कॉज करता है, इसलिए इनको रोस्ट करके खा सकते हैं। नट्स में आलमंड सबसे अच्छे हैं because इसमें ऑयल रहता है, और आलमंड्स को भी सोक करके आप उसमें मॉइस्ट क्वालिटी ऐड कर सकते हैं या फिर रोस्ट करके उसकी रॉनेस को ख़त्म कर सकते हैं। इसके अलावा वात प्रकृति लोगों को फूड में ऑयल ऐड करना है। आयुर्वेद के अकॉर्डिंग मस्टर्ड ऑयल वात प्रकृति के लिए बहुत अच्छा है। मस्टर्ड ऑयल और घी, ये दो चीज़ें हैं जो कि वात के लिए बेस्ट हैं। वात प्रकृति लोग अपना खाना मस्टर्ड ऑयल में पका सकते हैं और खाने में घी ऐड कर सकते हैं, बटर ऐड कर सकते हैं। देसी घी का मतलब क्लैरिफाइड बटर, इसको डालने से बहुत सारे बेनिफिट हैं वात के लिए, क्योंकि वात की कॉलोन हमेशा ड्राई रहती है, तो घी ऐड करने से कॉलोन लुब्रिकेटेड हो जाती है और उसमें गैस ब्लॉटिंग और कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं रहती, डाइजेशन और एलिमिनेशन प्रॉपर होने लगता है। वात की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वेट पुट ऑन, तो वेट पुट ऑन करने के लिए भी घी सबसे बेस्ट है। जब हम घी को ऐड करते हैं तो वो काफ़ी देर तक हमें सैटिएटेड रखता है और जल्दी भूख नहीं लगने देता, क्योंकि ये हेल्दी फैट है, इस वजह से वात प्रकृति लोगों का वेट भी इजीली मेंटेन हो पाता है। इसके अलावा घी में विटामिन ए, डी, ई और के पाया जाता है, इसलिए ये आपके फूड में न्यूट्रिशनल वैल्यू भी ऐड करता है। तो हर तरह से घी वात प्रकृति के लिए बेस्ट है। इसके अलावा वात प्रकृति को कुक्ड फूड लेना है, rawvegetables नहीं लेनी, क्योंकि rawvegetables वात प्रकृति में ड्राइनेस कॉज करती है। अगर आप रॉ वेजिटेबल लेना चाहें तो उसे आप बॉईल कर सकते हैं, कुक कर सकते हैं, स्टीम कर सकते हैं, स्टर फ्राई कर सकते हैं, सूप बना के ले सकते हैं। छोटे मोटे चेंजेस को करके आप इसे वात प्रकृति के लिए कंपेटेबल बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हम टेस्ट की बात करें तो कुछ ऐसे टेस्ट हैं जो वात के लिए फेवरेबल हैं, जैसे कि स्वीट, सोर और सॉल्टी टेस्ट। ये वात के लिए कंपैटिबल टेस्ट हैं क्योंकि ये वात को बैलेंस करते हैं। इसके ऑपोजिट फूड लेने से जिसमें बिटर, एस्ट्रिंजेंट और पंजेंट टेस्ट होता है, ये वात की क्वालिटी को एनहांस करते हैं।
और वात को इम्बैलेंस करते हैं। इसके अलावा वात की क्वालिटीज़ को फेवर करने के लिए कुछ स्पाइसेस हैं, जैसे कि cloves, cardamom, cumin seed, carom seeds जिसे अजवाइन भी कहते हैं, टर्मरिक, ब्लैक पेपर, ये सब वात की प्रॉपर्टीज़ को बैलेंस करती हैं, तो हम इसे कुक्ड फूड में ऐड कर सकते हैं। वात प्रकृति लोगों के लिए ब्रेकफास्ट सबसे क्रिटिकल मील होता है, क्योंकि ओवरनाइट फास्ट के बाद इनको ऐसा फूड चाहिए जो इनको स्टेबलाइज कर सके, बैलेंस कर सके और एनर्जेटिक रख सके। मेनली ब्रेकफास्ट में मिल्क ले सकते हैं, एग ले सकते हैं, butter toast, cheese sandwich, stuffed roti with ghee और बटर, इस तरह के कुछ ऑप्शंस जो हैं इनके लिए बेस्ट हैं। ये ज़्यादा देर तक इसमें सेटिएटेड फील करते हैं और जल्दी इनको भूख नहीं लगती और ये grounded रहते हैं और सारा दिन एनर्जेटिक फील करते हैं। वात के लिए तीन स्क्वायर मील इंपॉर्टेंट है। उनके टाइमिंग्स भी रेगुलर रहने चाहिए और उनके बीच का इंटरवल भी प्रॉपर रहना चाहिए। वात प्रकृति के लिए डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा रात को सोते समय इनको हॉट मिल्क विद टर्मरिक और सम स्पाइसेस, इस तरह की चीज़ें ये मिल्क में ऐड कर सकते हैं जो इनकी नर्व्स को भी काम डाउन करेंगे और इन्हें रिलैक्स फील होगा। लेकिन कैफ़ीन इन्होंने अवॉइड करनी है क्योंकि उससे इनका माइंड हाइपर एक्टिव हो जाता है और ये नर्वस हो जाते हैं, एंक्शियस हो जाते हैं और रिलैक्स नहीं कर पाते। सबसे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है पीसफुल एनवायरनमेंट। वात प्रकृति लोग सभी काम फास्ट करते हैं, इसीलिए जल्दी जल्दी खाना खाते हैं और इन्हें खाना फिनिश करने की जल्दी रहती है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप लोग पीसफुल एनवायरनमेंट में खाना खाएं। No phone, no TV, over eating नहीं करनी, अपनी पूरी सेंसेस के साथ आप उसमें प्रेजेंट रहें और रिलैक्स होके खाना खाएं। अगर वात प्रकृति लोग इन सब डूज एंड डोंट्स और क्या टेस्ट आपको ऐड करना है खाने में और पीसफुल एनवायरनमेंट क्रिएट करके आप खाना, अगर इस तरह से आप खाना खाते हैं और इस तरह की डाइट को आप अपनी डे टू डे लाइफ में ऐड करते हैं तो वात प्रकृति लोग ऑप्टिमल हेल्थ अचीव कर सकते हैं और अपना वेट मेंटेन कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम वात प्रकृति के लाइफस्टाइल के बारे में बात करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching. See you again.